आज के gaming news के एपिसोड में आपको GTA 6, GTA Mobile, PUBG versus Free Fire, God of War, Apex Legends Mobile and और भी काफी सारे गेम्स की इंटरेस्टिंग न्यूज पता लगेगी। तो एंड तक जरूर देखना, लाइक के बटन दबा देना एंड चैनल भी सब्सक्राइब कर देना ऐसी गेमिंग से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। आपको पता ही होगा कि पबजी अब फ्री टू प्ले हो चुका है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। किस किसने खेलना चालू कर दिया मेरे को बताना कमेंट्स में। अब स्टीम की रिपोर्ट से पता लग रहा है कि ये गेम हद से ज्यादा पॉपुलर हो चुका है, क्योंकि पहले इसको एवरेज तीन लाख लोग रोज खेलते थे, पर फ्री होने के बाद एक दिन में से छह लाख से ज्यादा लोगों ने खेला है एंड ये थर्ड मोस्ट पॉपुलर गेम बन गया after CSGO and Dota 2। Apex Legends को भी इसने पीछे छोड़ दिया, जो कि फोर्थ पोजीशन पे आता है। अब लोगों को लग रहा है कि शायद Apex Legends and COD Warzone जैसे गेम्स को टक्कर देने के लिए इसे फ्री टू प्ले किया होगा, पर एक इंटरव्यू में स्टूडियो के क्रिएटिव डायरेक्टर ने बताया कि ऐसा नहीं है। इस गेम में आठ मैप्स हैं और बहुत ही डीप गन मैकेनिक्स, तो उनके अकॉर्डिंग ये सही टाइम था इस गेम को फ्री टू प्ले करने का, ताकि जो लोग इसे नहीं खेल पा रहे थे वो भी खेल पाए। एवेटार मूवी तो आपने देखी होगी, उसी पे बेस्ड एक पीसी गेम भी बनना जो कि यूबिसॉफ्ट बना रहे हैं, उसके बारे में आपको पता होगा। लेकिन इसी साल एवेटार का एक मोबाइल गेम भी आ रहा है जिसका नाम है एवेटार रेकनिंग। ये एक multiplayer online role playing shooter game होने वाले for Android and iOS। Players अपना खुद का एवेटार एवेटार बना पाएंगे, पेंडोरा के अनसीन लोकेशंस को एक्सप्लोर कर पाएंगे एंड दूसरे एलियन क्रीचर्स के साथ मिलकर आरडीए ह्यूमन से लड़ेंगे। इसे अनरियल इंजन फोर में बनाया जा रहा है एंड इसमें सिंगल प्लेयर स्टोरी मिशन होंगे with solo and multiplayer matches. And आपको बता दूं कि जिस डेवलपर ने ड्रैगन राजा बनाया था ना, वही इसे बना रहे हैं और टेंसेंट इसका प्रोड्यूसर है। इसका ट्रेलर तो अभी तक सामने नहीं आया, पर एक कॉन्सेप्ट आर्ट शेयर की गई है बस। बात करें फ्री गेम्स की, तो इस वीक गैलेक्टिक सिविलाइजेशंस थ्री फ्री मिल रहा है एपिक गेम स्टोर पे और उसके बाद नेक्स्ट वीक रेलिक्टा फ्री मिलेगा। बाकी एक्सबॉक्स गेम्स विद गोल्ड में A Ground and Space Invaders Infinity Gene अब अवेलेबल है। पबजी न्यू स्टेट में जनवरी का अपडेट आ गया है, जिसमें बुगाटी रिमैक तो है ही, साथ में बी आर एक्सट्रीम नाम का एक नया गेम मोड आया है। ये कॉम्पैक्ट बैटल रॉयल है जिसमें 64 प्लेयर्स होंगे सिर्फ 20 मिनट्स के राउंड में। ट्रॉय के एक रैंडम छोटे से हिस्से पर मैचेस होंगे एंड सब पे फिक्स्ड गन्स और सिर्फ दो केयर पैकेजेस मिलेंगे। फिर पी नाइनटी नाम की एक नई एस एम जी आ गई है जो कि 5.7 एमओ यूज करती है और एक केयर पैकेजेस में ही मिला करेगी। इसमें टीयर टू ट्रांसफॉर्मेटिव स्कोप और एक सप्रेसर होगा। और अब आप डी बी ट्वेंटी एट में फ्लैश हाइडर या फिर कॉम्पनसेटर भी लगा सकते हो, पर उससे गन डैमेज कम हो जाता है। आपको मैंने पहले भी बताया था कि Apex legends mobile का सॉफ्ट लॉन्च सेवनटीन्थ मई को खत्म होगा एंड थर्टी फर्स्ट मई को शायद ऑफिशियली रिलीज भी हो जाएगा। अब एक प्री रिलीज डिस्क्लोजर में सामने आया है गेम में, जिसमें लिखा है कि लोग जो भी सॉफ्ट लॉन्च पीरियड के दौरान अर्न करेंगे वो सब रीसेट हो जाएगा ऑफिशियल लॉन्च पे। लेकिन हाँ, अगर कोई स्किन अनलॉक करी होगी तो वो रहेगी। उसके अलावा अगर कुछ खरीदा होगा तो वो भी ऑटोमेटिकली वापस हो जाएगा एंड उसके वर्थ की करेंसी आ जाएगी गेम में। ई ए वन उस करेंसी का ट्वेंटी फाइव परसेंट एक्स्ट्रा देगा एज ए रिवॉर्ड कि आपने Apex legends mobile की टेस्टिंग में हेल्प करी है। आप Apex legends mobile खेल रहे हो या फिर नहीं, या फिर इसका बीटा टेस्टिंग करने का मौका मिला था या नहीं, बताना कमेंट्स में।
और भाई यहाँ पर एक बहुत ही शॉकिंग न्यूज निकल के आ रही है कि पबजी के डेवलपर क्राफ्टॉन ने केस ठोक दिया है गरेना, एप्पल और गूगल पे। उनका कहना है कि गरेना के द्वारा बनाए गए game Free Fire and Free Fire Max ने बहुत सारे पबजी के एलिमेंट्स को कॉपी किया है और उससे hundreds of millions of dollars कमाए हैं। इवन गूगल एंड एप्पल ने भी Free Fire and Free Fire Max को अपने स्टोर्स पे अलाउ करके पैसे कमाए हैं, क्योंकि गेम की इन ऐप परचेजेस का कुछ हिस्सा इनके पास भी जाता है। लॉ सूट में लिखा है कि गेम की स्टार्ट में प्लेन से कूदने का फीचर या वेपन्स एंड अटैचमेंट्स का combination and even armour, unique objects, game के टेक्सचर्स, कलर्स, मटेरियल्स सब कॉपीड हैं। क्राफ्टॉन का कहना है कि उसने पास में गूगल और एप्पल से कहा था कि ये गेम उनकी कॉपी कर रहा है, बट उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया एंड ना ही कोई एक्शन लिया। इवन उन्होंने तो यूट्यूब को भी कहा था कि इस पे से सारा फ्री फायर का कंटेंट हट जाना चाहिए, जो कि नहीं सुना गया। तो भाई अब पता नहीं क्या ही होगा, <laughs> देखते हैं कि इस लॉ सूट का रिजल्ट क्या निकल के आता है। वैसे आप में से बहुत लोगों को लग रहा होगा कि ये न्यूज़ नकली है, तो मैं दुनिया की one of the biggest game news media का लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, वहां पे पढ़ लेना, वरना मैंने लॉ सूट का भी डायरेक्ट लिंक दे दिया, उसे भी जाके पढ़ सकते हो। मोबाइल एंड विंडोज के लिए रिलीज की हुई फोर्जा स्ट्रीट अब बंद होने जा रही है। ये एक फ्री टू प्ले गेम है जिसे माइक्रोसॉफ्ट ने कहा है कि स्प्रिंग 2022 में बंद कर देंगे। क्यों, इसका रीजन तो नहीं बताया गया, लेकिन अगर आप ये गेम खेलते हो तो बस कुछ और दिन ही बचे हैं इसको खेलने के लिए। वैसे शायद इससे ज्यादा लोग खुश भी नहीं थे क्योंकि इसके गूगल प्ले स्टोर पर 3.8 की रेटिंग है एंड ज्यादातर रिव्यूज खराब ही हैं और एसफेल्ट जैसी गेम से भी इसे कॉम्पिटिशन मिल रहा होगा, इसलिए बंद कर रहे होंगे। गाइस अब वो न्यूज आ गई है जिसका शायद आप बरसों से वेट कर रहे थे, मतलब एग्जैक्टली वो नहीं पर उसी डायरेक्शन में है। बेसिकली रॉकस्टार गेम्स की parent company Take-Two Interactive ने Zynga को एक्वायर कर लिया 12.7 बिलियन डॉलर्स में। ये गेमिंग हिस्ट्री का सबसे बड़ा एक्विजिशन है। और Zynga क्या है, ये वर्ल्ड की one of the most successful mobile game developer है, जिन्होंने फार्मविल और Star Wars Hunters जैसे गेम बनाए हैं। इनका Star Wars Hunters गेम अभी भी डेवलपमेंट में, पर आप उसे जाकर ट्राई कर सकते हो गूगल प्ले स्टोर पे, ताकि पता लग जाए कि ये गेम कैसे बनाते हैं। टेक टू का यही कहना है कि वो पीसी एंड कंसोल्स के लिए अच्छे गेम्स बना सकते हैं बट मोबाइल के लिए नहीं, इसलिए उन्होंने Zynga को खरीद लिया ताकि वो अपनी सबसे बड़ी गेम सीरीज को मोबाइल पे ला सकें। उन्होंने कहा कि उनके पास बड़े तगड़े ब्रांड्स हैं like GTA, Midnight Club, Red Dead Redemption, BioShock, Mafia, Borderlands, NBA 2K, और वो चाहते हैं कि उनके पीसी एंड कंसोल गेम्स को मोबाइल पे लाया जाए या फिर उसमें नए गेम मोड्स ऐड किए जाएं फॉर मोबाइल। उन्होंने कोई स्पेसिफिक नाम तो नहीं लिया किसी गेम का, लेकिन कहा है कि लिस्ट एंडलेस है, जिसका मतलब GTA 4 and GTA 5 जैसे गेम्स को मोबाइल पे लाने की पॉसिबिलिटी अब बढ़ गई है। मे बी जैसे पीसी पर हैं वैसे सेम ना हो, लेकिन किसी और गेम मोड के साथ आ सकते हैं। अभी एक्विजिशन चल रही है तो देखते हैं कि सक्सेसफुल रहती है या फिर नहीं। वैसे कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए क्योंकि टेक टू ने Zynga को उसकी उम्मीद से ज्यादा ही पैसे ऑफर करे हैं और टेक टू भी उनको इतने ज्यादा पैसे इसलिए दे रहा है क्योंकि Zynga गेम्स इस तरीके से बनाता है जिससे पैसे खूब कमाए जा सके। अब एक रिसर्चर ने आके आकर बताया कि GTA 6 2023 से 2024 के बीच रिलीज हो सकती है। वो कैसे कह रहा है ये सब? बेसिकली टेक टू और Zynga की डील में जो फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट सामने आए हैं उसमें कंपनी ने प्रॉमिस किया कि वो 14% की कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट देंगे। अब आप इस फ्रेज को समझने में दिमाग ना लगाओ, बस ये समझो कि इतनी ग्रोथ रेट वो दे ही नहीं सकते, लेकिन टेक टू कह रहा है कि नहीं देंगे 2021 से 24 के बीच में। इसलिए अब analyst को लग रहा है कि ये तभी पॉसिबल है जब रॉकस्टार का कोई बड़ा गेम रिलीज हो, एंड उसमें भी स्पेसिफिकली GTA 6। इसलिए उसने GTA 6 की रिलीज डेट को प्रेडिक्ट करते हुए कहा है कि ये अप्रैल 2023 से लेकर मार्च 2024 के बीच रिलीज हो सकती है। एंड भाई finally God of War release हो चुकी है पीसी पर। सभी पीसी गेमर्स खुश तो बहुत होंगे तुम, है ना? और कंसोल गेमर्स आजकल गाली दे रहे होंगे सोनी को ऐसा करने के लिए। पर एक इंटरव्यू में सामने आया है जिसमें गॉड ऑफ वॉर के स्टूडियो डायरेक्टर इस बारे में बात करते हैं। वो कहते हैं कि गॉड ऑफ वॉर को पीसी पर लाने का आइडिया सोनी का नहीं बल्कि उनका खुद का था। बेसिकली वो परेशान हो चुके थे, वो अपने स्टूडियो का सजेशन बॉक्सेस चेक करते थे एंड उसमें बहुत सारे सजेशन यही निकलते थे कि गेम को पीसी पे लाओ, क्योंकि एज अ डेवलपर वो जो एम्प्लॉयज होंगे वो भी यही चाहेंगे कि उन्होंने जो चीज़ बनाई है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोग खेल पाएँ। देन उन्होंने सोनी को कन्विंस किया एंड सोनी मान गया क्योंकि इसमें उसका भी फायदा था। बट कंसोल गेमर्स परेशान ना हो क्योंकि God of War Ragnarok, Spiderman 2 और होराइजन फॉरबिडन वेस्ट कंसोल पे एक्सक्लूसिव्स होंगे, एटलीस्ट तब तक जब तक वो भी पीसी पर ना आ जाए। वैसे रिव्यूअर्स का कहना है कि अगर आपको गॉड ऑफ वॉर एक्सपीरियंस करना है ना तो PC is the best platform right now. लेकिन वही बात है कि भाई पीसी भी तो हो और अगर है तो गेम चले उसमें, तो इसलिए ये देख लो इसकी सिस्टम रिक्वायरमेंट स्क्रीन पर। और यहाँ न्यूज़ आ रही है कि Red Dead Online के प्लेयर्स रॉकस्टार गेम से बहुत गुस्सा हैं और वो तो परेशान होकर सेव Red Dead Online का हैशटैग चला रहे हैं। ये तो इवन ट्रेंड भी कर रहा था। बेसिकली दिक्कत है कि Red Dead Online है तो बहुत ही अच्छा गेम, पर उसमें कुछ भी नया नहीं आ रहा। बस वीकली अपडेट्स के नाम पर एग्जिस्टिंग एक्टिविटीज के रिवॉर्ड्स बढ़ा देते हैं और कुछ नहीं। इसका लास्ट ढंग का अपडेट जुलाई में आया था लास्ट ईयर एंड वो भी अच्छा नहीं था। अब लोग भी यही कहते हैं कि इतना खूबसूरत गेम है कि इसे छोड़ने का मन नहीं करता, पर रॉकस्टार इसके लिए कुछ कंटेंट ही नहीं लाता। बेसिकली इसका यही रीजन है कि उसे जीटीए ऑनलाइन के आगे अभी कुछ नहीं दिख रहा। प्लेस्टेशन ने अपनी टॉप डाउनलोडेड गेम्स ऑफ दिसंबर की लिस्ट रिलीज करी है जिसमें पता लग रहा है कि अमेरिकन और यूरोपियन रीजन्स में अमंग अस को सबसे ज्यादा डाउनलोड किया गया है। ऐसा इसलिए है क्योंकि वो दिसंबर में ही प्लेस्टेशन पे आया था और सिर्फ चार डॉलर का था, तो लोग उसे आसानी से खरीद पाए। आगे लिस्ट में सीओडी वैनगार्ड, बैटलफील्ड 2042 और मेडन एनएफएल 22 जैसी गेम्स भी शामिल हैं। आप आजकल अमंग अस खेलते हुए नहीं, मुझे बताना कमेंट्स में। यूबिसॉफ्ट ने अनाउंस कर दिया कि असैसिन्स क्रीड का एजियो कलेक्शन फरवरी 17 को निंटेंडो स्विच पर रिलीज हो रहा है। मुझे याद आ रहा है कि लास्ट ईयर मैंने इसका एक लीक गेम्स गॉसिप पर डलवाया था। ऐसी एक्सक्लूसिव एंड फास्ट न्यूज के लिए फॉलो कर लो गेम्स गॉसिप को INSTAGRAM पर। वेल, इस कलेक्शन में Assassin's Creed 2, Brotherhood and Revelations होंगे और गेम प्ले को touch screen and handle devices के लिए ऑप्टिमाइज किया जाएगा। वैसे अभी स्विच पे भी आ गया तो मोबाइल पे तो आ जाए, फिर तो मजा ही आ जाएगा। एंड गाइस बस ये था आज के gaming news के एपिसोड में। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो एंड चैनल भी सब्सक्राइब कर दो। ऐसी वीडियोस देखने के लिए मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।